ये RJD आफिस में हमारे समवादाता पहुंचे और उन्होंने क्या देखा जरा वो देखते हैं अमेरिका हो या फिर बिहार चुनाव मतलब TV9 भारत वर्ष और चुनाव परिणाम आने की जब बारी है तब हमने जो भव्य तयारियां की है वो आपको हम दिखलाते हैं RJD के दफ्तर में इस वक्त मैं मौझूद हूँ और यहाँ पर जो बड़ी LED स्क्रीन लगाई गई है वहाँ पर लोगों के भरोसे का प्रतीक TV9 भारत वर्ष मोतिहारी से एक एक जगह से जो 55 काउंटिंग सेंटर है जिस तरीके से चुनाओं में हमने 38 जीले, 38 रिपोर्टर और आज 55 काउंटिंग सेंटर पर 55 हमारे समवादाता चप्पे चप्पे पर दिल्ली से ले करके पटना और जीले और हर काउंटिंग सेंटर पर और आज भरोसे का प्रतीक और जिस तरीके से ये देखिए ये राज़त के दफ्तर का जरा नजारा देख लिजे किस तरीके से लोग एक एक आकड़े पर निगाहें ठिकाए हुए हैं यहाँ पर सुरक्षाबलों के जवानों को भी तैनाती की गई है राज़त के समर्थक कारिय करता नेता यहाँ पर और यहाँ पर पूरे चुनाव के दौरान तरेजत्ये जसुई आदों ने मीडिया को यहीं से समळदित किया वर्चूल रेलिया युवा नौकरी समवाद यहीं से किया और यहाँ पर विक्टरी भारत वर्स बड़े LED स्क्रीन पे और यह दर्साता है कि ना सिर्फ तेज बलकि सटीक सार्थक और तैयारिया की थी कैसा लग रहा है बिल्कुल हमारी सरकार बन रही है और हम बहुमत में आ रहे हैं यही चैनल क्यों देख रहे हैं वानेटी प्लस देखिए भारत टीवी नाइन के थ्रूही हम सारा इंफोर्मेशन अभी तक जो भी है आता है रुजहानों में उपर नीचे हो रहा है वो ठीक है मानते हैं लेकिन फाइनली जो रिजल्ट आएगा हमारा महागठ बंदन का 180 प्ल बंदेख रहे थी आप बहुत बहुत के करीब थे तब खुशी हो रही होगी अभी मुकाबला काटे का है अब आगे पीछे तो चलता रहा है हम लोगका सरकार बढ़नेगी मुख्यमंद्री बनेंगे तेजस्वी बिल्कुल बिल्कुल समर्थ के सबसे पहले सबसे युवा अगर श्थिति बदल जाती है तो क्या होगा? यह जो लोग सासुवा से दिख रहा था अगर बदलती है फिर भी पेस के सबसे मजबूत ससक्त युवा नेता के रूप में तजश्वी आही रहे है नेता के रूप में उफरेंगे बताई क्या है और इस वक्त की टैली 121, 109, 76, 121, NDA, महागडवंदन 109, LJP 7, 96 धुआ धुआ सा ये शहर क्यों दिखता है? सुना है बाजार में धुएं का सामान बिखता है ये दिवाली सिर्फ दिवाली